आपका बॉस 101 परसंट क्वेस्टन आने का चांसिस है अब 101 परसंट नहीं मुल सकता क्योंकि इंस्टिटूट के डेटा बेस के सिमुलेशन के इसाब से आता है बट बहुत सारे मेरे स्टुडेंट जिन से मेरी बात हुई है आपको कहीं पर दिखेगा नहीं बिकॉस इसको समझने की कोशिश करते हैं गाइस बड उसके पहले प्लीज एंशॉर डाट आप लोग ने वीडियो को लाइक कर दिया है विकॉस दस माग दिलवा रहा हुए आपको चांसेज है देखो मेरे काफी सारे स्टुडेंट्स है जिनसे मेरी बात रिगूरली होती रहती है बिकॉस अभी काफी सारे लोग स्टुडेंट्स ने बोला नया भी है अन्यूजवल है तो इसके लिए इसके ओपर वीडियो बनाना बनता था और आपको इंटी में आपको आता रहें कोई भी में नहीं चीज जाल रहा हो रहा हूं ए आ डो आपको दो लॉला एंटा एट यूर परेव के पास अगर optimized है then in that case well and good because optimized में ये page 8.24 open कर लो जो concept book की है and let's start जिसके बास नहीं है मैं YouTube अपना Telegram channel के उपर जो comment है वहाँ पे मेरा Telegram channel का link डाल रहा हूँ जोईन कर लो Telegram channel वहाँ पे मैं तुम लोगो ये जो मैं अभी चीज करवा रहा हूँ उसका PDF डाल देता हूँ फिलाल मैं अभी Altman Z score का concept करवा रहा हूँ Altman Z score का एक question करवा रहा हूँ end तक सुनना because question होने के बाद भी MCQ type पोलो कैसा question बुछने वाले हैं वो भी मैं तुम लोगो बताऊंगा so stay tuned and anything else let me know in the comments चलो on that note let us start with Altman Z score Altman Z score पता है आपको Altman Z score क्या बोलता है Altman Z score बोलता है कि भाई देखो मेरा जो formula है उसने एक formula दिया classic formula दिया उसने बोला कि अगर मेरा ये formula को तुम लोग ने use किया और उस formula को use करके तुमारे को एक number आएगा जिसको हम लोग बोलेंगे Z score QZ Altman Z इसको प्यार से Z score बोलता है अमेरिका में क्योंकि वहाँ पर ये सबसे ज़ादा use होता है तो उसने अपना बहुत ज़ादा financial दिमाग लगा है उसने देखा around 33 companies को जो bankrupt हो गई है उसने total 66 companies को analyze किया 66 में से उसने देखा कि 33 companies जो bankrupt हो गई है उन लोग में कुछ चीज़े उसको common लगी जैसे उनके कुछ financial ratios जैसे उनके liquidity ratios profitability ratio operating efficiency ratio उनका जो debt equity ratio था वो सब बहुत ज़ादा कही ना कही question mark में था हिला हुआ था बहुत ज़ादा productivity ratio उसने देखा कि यार यह 33 companies का जो ratio है यह कौन से वाले ratios कितना worked out है उसके basis पे उसने एक पूरा equation बनाया और उस equation में बोला कि boss अगर आपका z score 1.81 से नीचे आया मतलब sorry boss बट आपके लिए एक बहुत बुरी ख़वर है आपकी company distress में हैं companies with a z score below 1.81 are in danger and possibility heading towards bankruptcy game over दूसरा उसने बोला कि अगर आपका z score 1.81 से लेकर 2.99 पे आता है तो फिर investigate करो दया कुछ गड़बड है वो सकता है कि आने वाले time में आपकी company बंद हो जाए बट अभी भी time है आपके पास ठीक है अगर आपका company 2.99 से जाधा है तैं इन इन देट केस आप safe है आप अगले round में जा सकते है तो ऐसे every company used ultimate z score to evaluate itself और देखने लगी के अपना z score क्या आ रहे z score उसने क्या basis पे बनाया था देखो companies with a score more than 2.99 are financially sound the original data sample used by Altman consisted 66 firms half of which had already filed for bankruptcy all businesses in the database were manufacturer with the asset base बड़ी companies का उसने क्या था of dollar 1 million 1 million का मतला होता है 10 lakh dollar or above Altman found that the ratio profile for bankrupt group fell at minus 0.25 average and for the non-bankrupt group plus 0.4.48 तो उसने बुला वै 2.99 के उपर है तो तो आप एगदम safe हो आपको tension लेने की ज़रत नहीं है आपर अपन लोग कभी blood test कराने को गया है तुम लोग ठीक है तो जब blood test कराने को जाओगे ना तो एक range आता है कि अगर आप 2 to 3 के बीच में आपका iron है then in that case it is good तो आपका 2.5 आया अच्छी बात है अगर आपका 2 आया तो आप border line पे हो ऐसा बोलते है तो वैसे ही आपे 66 firms में से 33 firm जो bankrupt हुई उनका Altman Z score आया minus 0.25 वो तो एकदम ही bankruptcy के ऊपर हो अगर आप gray level पे हो then in that case अब संभाल लो अपने आपको तो मैं company का नाम लेना चाहता हूँ जो जिसको ये use कर लेना चाहिए था आइडिया एक ad tech company जो आज से कुछ महीनों पहले dollar 20 billion का valuation था आज it is almost on the verge of filing is bankruptcy correct by juice so by juice को अगर उसने Altman Z score अपना test किया होता then in that case उसको पहले ही पता चल गया होता या I do should I approach me why didn't you approach me by you तो मैं आपको बता देता है आप distress zone में हो प्लीज संभल जाएए या जब कोविड था ना तब बाइजू था safe zone में फिर वहां से कब वह ग्रे जोन में गया कब distress zone में गया ज्यान रखना पड़ेगा ना आज की तारीक में और एक company है एक पेटियम दो हजार रुपे में पेटियम ने अपना शेर लिस्ट किया था आज 400-500 रुपे भी नहीं है तो आपको भी टेस्ट करवाना चाहिए पेटियम हम देखेंगे आपका जी स्कोर क्या रहा है अब जी स्कोर से क्या पता चलता है मुझे मुझे पता चलता है company का यह आपको कहीं पे लिखावा नहीं मिलेगा के उसका working capital to total assets का क्या सीन है जिसको हम बोलते है liquidity performance कैसा है total assets के सामने आपके पास working capital कितना है उसके लिए उसने अपने analysis के basis पर वो analysis के अ उसने बोला कि retained earnings मतलब आपके पास profitability कितना है आपकी company का उसको उसने coefficient दिया 1.4 तो ऐसे 1.2x1 plus 1.4x2 plus 3.3x3 जो उसके हिसाब से सबसे जादा important है and that is earnings before interest and tax upon total assets. earning before interest and tax should be very very high according to him. उसको उसने 3.3 का fixed coefficient दिया. कोई भी company का आपको evaluate करना है ultimate z को निकालना है तो 1.2 हो ही रहेगा. x1 हर एक company का change होते जाएगा. वो देखेंगे वही उस company का working capital कितना है upon total assets कितना है. x2 देखेंगे उसका retained earnings कितना है upon total assets कितना है. तो इसी के लिए यहाँ पे अपने पास है एक example और इस example को आपने लोग solve करेंगे. exam में भी institute काई बार यही example के ओपर question पुछता है and we have to give them the answer. right? so exam में यह आप लोगो यह दिखरा है इदर यह zone के ओपर भी question आएगा और एक proper typical question मतलब एक case study के ओपर भी question आएगा. थर्ड उसका analysis था relating to operating efficiency which I told you all is earning before interest and tax upon total assets. next फिर बाद में in line आगया मेरा market value of equity upon total liabilities जो बता था है कि अपना overall liabilities के सामने कितना equity है तो debt के बारे में थोड़ा idea आ जाता है इससे अपने को. and the last is total sales upon sales upon total assets जिससे productivity के बारे में पतलता है कि बाई assets से कितने मैं sales generate कर पा रहा हूँ. 1.2, 1.4, 3.3, 0.6 and 1.0 are predefined weights, are predefined coefficients, ठीक है तो वो ध्यान में रखना है. now ultimate Z score आप में एक बार पढ़ रहा हूँ. ध्यान देंगे आप लोग सब लोग optimized open कर लेंगे, right? चौँ, let's focus. In 1968, Edward Altman suggested Z score model. अब यह इनका first नहीं था. इसके पहले एक person था Mr. R.A. Fisher. इन्हों ने similar lines के ओपर काम चालू किया था. कैसे यहाँ पे आप लोग के multiple ratios को आप test कर रहे हो एक ही equation में and you are getting a Z score. और वैसे ही R.A. Fisher ने भी कुछ ratios निकाले थे, बट वो multiple ratios नहीं थे, वो individual ratios के basis पे determine करना था. उन्हों ने, Altman ने यह सारे R.A. Fisher के ratios को और अपना obviously कुद का analysis के basis पे एक और अच्छा proper ratio का working बनाया and that is what he gave to the world to determine के boss अपने को whether we are on the words of bankruptcy or not. Edward Altman suggested the Z score model to predict the profitability that a firm will go into bankruptcy within the next two years when he was an assistant professor at New York University of Finance. It is worth noting that Altman Z score is a customized version of discriminant analysis technique by R.A. Fisher. Meaning, the Z score model is capable of considering multiple factors at one point of time for analysis. तो R.A. Fisher का यही एक drawback था. उसने individual ratios के उपर focus किया. उसको और better किया Z ने, Altman Z score ने and they considered, Altman considered multiple factors at a single point of time for analysis. This feature makes Altman Z score a sophisticated model that combines five ki ratios into a single discriminatory score called as a Z score. 5 scores को combine करके एक equation which gave us the final answer Z score is generated by calculating 5 की ratios multiplied by its pre-determined allocated weight or coefficients added together to reach a single discriminate score और यह जो Z score है इस table के साथ फिर में compare करूंगा and then I will take my decision that what exactly is my status clarify कर दिया है Z there is no concept of an ideal score the computed Z score indicates the likelihood of failure as per the table 2.99 से जादा है खुश रहो यूर से बस आस सिम्पल आस दा मैं बोल रहो ATM का यह अपने को Z score निकाल के देना चाहिए it will be beneficial for them by जूज ने निकाला होता पहले से ही तो it would have been helpful to you समझ में आया इधर तक अपने को कि क्या intent है Z score का अब एक एक एग्जांपल के थू क्यू न यह Z score को समझ लिया जाए and solve कर लिया जाए so that if it comes in the examination we are safe and secure. चाहँ, let's start चाहँ, let's begin Numerical application of Altman Z score model. Sigma cast and pig molder SCPM Limited has been in the business of molding cast and pig eyes for more than a decade SCPM is listed on the national stock exchange and market value of equity is 7,000 crores क्या मेरको market value of equity की जरुवत पढ़ती है यहाँ पे the answer is yes sir X4 में market value of equity चाहिए तो ऐसे हैं आपने को एक एक चीज़ identify करके लिखते जाना है अब मैं तुम लोग को एना इक बर एक एक यहाँ पे लिखवा देता हूँ as a sum so it will be really really helpful to you आपन लोग कर रहे हैं यह question based on altman z score यह आपको मिलेगा 8.25 theory वाली बुक में याद रखना concept वाली जो बुक है उसमें यह question है आपको page 8.25 के ऊपर let's start formula अपने को पता है so let's write on the formula formula याद रखना पड़ेगा कि 101% yes है कोई ढाउटे नहीं है सीधी सी बात है right so what is your z score वो मैं इधर लिख देता हूँ your z score is going to be 1.1.2 x1 जब यह आ जाएगा तो इधर लिख देंगे plus 1.4 x2 plus 3.3 x3 plus 0.6 x4 and plus 1.0 x5 so जैसे जैसे यह numbers आते जाएंगे we will write here finally we will get what is our z score तो सबसे पहला इधर मैंने देखा है वो लोग ने लिखा है market value of equity जो मैं use करने वाला हूँ आगे so इधर लिख देता हूँ मैं market value of equity कितना दिया है and it is given as 7,000 crores it is given as 7,000 crores done sir next अब मैं crores नहीं लिख रहा हूँ because it is assumed के वो सब चीज़ crores मही है next the total assets are worth rupees 3,500 crores क्या total assets मुझे चाहिए yes sir write down total assets please book और पहन लेकर बैटे हो तो अच्छा होगा आप लोगों के लिए ही बाकि आपकी इच्छा next market value of equity while they have a working capital of 4,200 crores so पहले सबसे पहले ना आपको ये सारी चीज़े लिख लेनी है बाद में इसको apply करेंगे कोई tension की बात नहीं but first thing is we should write it down next SEMP has a earning before interest and tax of 6,500 crores क्या अपने को ये चाहिए the answer is yes earning before interest and tax 6,500 crores which is enough to employ more staff and install capacity more SEMP is enjoying revenues teams with a top line total sale of 8,300 crores so यह पहएब आपको we will write down total sales of 8,300 crores but with a recent loan taken to facilitate automation investors are skeptical about the sustainability and hence want to know how it is doing okay their liabilities stand at 5,000 crores do we need the liability yes sir so liabilities is standing at 5000 crores then while retained earning amount to 800 crore so retained earnings भी अपने को चाहिए so retained earnings is 800 crore done sir अब आगे क्या बोला है देखते हैं to put an end to haze among shareholders and fund providers regarding possibility of bankruptcy जो अभी पेटीम के साथ चल रहा है तो यह लो क्या बोलता है आप ultimate z को निकाल लो और देख लो हमारा क्या position है थीक है तो हम लोग के हिसाब से हम यूज करते जाएंगे एक्स वन क्या बोलता है तो आज ओफटाफट देखते है एक्स वन बोलता है working capital upon total assets इधर का इधर ही अपनोग लिख लेंगे working capital short में upon total assets क्या मेरे पास working capital है 4200 क्या मेरे पास total assets है 3000 so immediately मैं यहाँ पर लिख लूँगा 4000 divided by 3200 जैसा कि यहाँ पर वो लोग ने total assets किता है 3500 है okay so मैंने गल्ती से I think 3000 लिख दिया है no problem so it is 3500 okay no worries so total assets 3500 crore so मैंने देखा यहाँ पर working capital 4200 total assets 3500 immediately I will write here this 3500 divided by ultra 4200 divided by 3500 बोलो बोलो tell tell कितना आता है फड़ा फट कैल्कुलेटर जैवरीबाड़ी and it is 1.2 so 1.2 into 1.2 आप ऐसे का ऐसे भी रख सकते हो 1.2 into 4200 divided by 3500 बाद में भी करना है कर सकते हो and आपको इदर solve करना है तो भी कर सकते हो it will be 1.2 into 1.2 which is 1.44 so यह हो गया 1.44 taking into account this यह हुआ पहला दूसरा दूसरा क्या बोलता है X2 क्या बोलता है भाईया X2 is retained earnings upon total assets so retained earnings देखो मेरा कितना है ओ मेरे पास तो यहाँ पे ही retained earnings लिखावा so retained earnings is 800 total assets is 3500 so retained earnings upon total assets retained earning 800 total assets 3500 so 800 divided by 3500.222 if में कुछ आ रहा है into 1.4 अगर मैं करता हूं तो it is 0.32 so इदर मैंने लिख लिया 0.32 ठीक है so I hope अपने को चीजे समझ में आती जा रही है done next के उपर आते थर्ड के उपर आते है थर्ड मेरा है यह सर याद रखना पड़ेगा यह 101 परसंट इस earning विफोर interest and tax upon total assets most important क्योंकि इसको 3.3 का वेटेस दियावा है बॉस so earning before interest and tax upon total assets total assets तो अपने को पता ही है 3500 है earning before interest and tax अपने पास है 6500 so 6500 divided by 3500 and it is 1.857 into 3.3 मैं कर देता हूं तो 6.13 6.13 next x4 को लेते है x4 क्या बुलता है बॉस market value of equity upon total liabilities market value of equity upon total liabilities end तक देखना कुछ और important चीज़ है जो बताऊंगा market value of equity क्या आपने को दियावा है ता answer is yes market value of equity is 7000 upon liability 5000 so 7000 divided by 5000 so 7000 divided by 5000 is 1.4 into 0.6 is 0.84 and last is 1 into last मेरा है 1 into x5 यह x है वो ध्यान रखना है वो x है x5 क्या बोलता है बॉस x5 बोलता है sales upon total assets sales कितना है 8300 upon total assets is 3500 so 8300 sales upon total assets 8300 divided by what is the total assets total assets is 3500 so 8300 divided by 3500 multiply by 1 so यह मेरा आजाता है 2.37 जब मैं इसको सबको add करता हूं 1.44 plus 0.32 plus 6.13 0.84 plus 2.37 एक बार फट फट आप लोग भी calculation check कर लो यार और यह आ रहा है 11 yes so मेरा ultimate z score आ गया है 11.1 examiner पूछेगा आपको यह you should know it examiner individually आपको यह भी पूछ सकता है if this question what is x1 तो x1 is what working capital upon total asset मैं आपको भी बोल रहा था कि त्यान से end तक सुनना because खाली answer लाना ही सबकुछ नहीं है अभी mcq based है तो mcq क्या-क्या type का पूछ सकता है वो आप लोगों के साथ में share कर रहा हूं all 20 z score बोलता है 11.1 anything about 2.99 is definitely acceptable because that shows that we are safe मोगाम बो खुश हुआ और अगर मोगाम बो खुश हुआ then in that case यार एक गाना तो बनता है क्या बोलते हो comment में बदाना कौंसा गाना सुनना है next time पका वो तुम लोगे साथ बजाओंगा खुशी होती है तो मैं कभी भी अपना गीटा लेकर बैठ जाओं बजाना नहीं आता है बड़ गाना तो आता है दिल पहला नशा पहला खुमा नया प्यार है नया प्यार है नया बजार चारवई अपन आल्ट मैं जी स्कोर को पड़ते हैं I think that is what चार्ट अकाउंटेंट्स आर मेड़ आफ यार अपना लाइफ कितना डल होता है न यह सब कुछ है नहीं ऐसा नहीं है अगे आल्ट मैं जी स्कोर 11.1 आ रहा है और रहा है and I am very happy because मैं safe हूँ अब question में क्या पूछेगा वो ध्यान से सुनना वो आपको question में पूछेगा tell us something about X2 retained earning upon total asset market value of equity upon total liability it could be anything it could be anything चलो done with this we complete Altman Z score समझ लो आपका 8 से 10 माक आपके pocket में आ गया है analysis of computed Altman Z score companies with a Z score of 3 or above are considered to be financially sound with a score of 11.097 which is 11.1 it is firmly in the safe zone hence investors can comfortably toss away their fears regarding bankruptcy so that is how the whole system works got it up अलग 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 हो जाएगा और बाकी वर्किंग सेम रहेगा बस coefficient अलग हो जाएगा फिर कोई non-manufacturing company है उसके लिए coefficient अलग हो जाएगा तो ऐसा है अगर कोई non-manufacturing company हुई या अगर कोई private company हुई तो उनके लिए थोड़ा अलग calculation करना पड़ेगा बाकी manufacturing companies companies के लिए ultimate ने जो यह दिया है that is more than more than sufficient I hope समझ में आगया होगा जब आएगा exam में और marks लेकर आओगे याद कर रहा मत भूलना मेरी आवास गुंज नहीं चाहिए और फॉर्मिला जो इदर मैंने लिखा है इसको प्रॉपरली समझ लो इसको प्रॉपरली समझ लो ठीक है अगर आपको बहुत extensively याद करना है तो एक technique दे रहा हूं x1 x2 x3 x4 x5 और फिर यहाँ पर आप लोग लिख सकते हो क्या लिख सकते हो sir के अगर manufacturing entity हुई हलो अगर manufacturing entity हुई तो उसका coefficients क्या है 1.2 all of that then private company हुई तो उसका coefficient क्या है और अगर non manufacturing company हुई तो उसका coefficient क्या है तो अगर यह जैसे private company है तो उसका coefficient है पहला वाला 0.717 तो यह 0.717 नॉन manufacturing company है तो उसका 6.56 ऐसे पूरा चार्ड बना सकते हो and then you can manage for yourself वाकि सम अगर आया फटा फट जो आपके पास rough sheet होगा उसमें यह पाच चीज यह जो साथ चीज है वो लिख लो फटा फट calculation जाएगा फिर आपको वो जो mcq भूचेगा you will be easily able to manage it without any hassles whatsoever अच्छा everybody ultimate z score okay then so कैसा लगा आपको यह session do let me know in the comment box definitely share it with somebody जिसका एक्जाम बाकी है आने वाले कुछ दिनों में trust me your 20 minutes will make a big difference in that person like and share like इसके लिए because आपको और ऐसे जो भी connected videos है वो आप लोग को फिर मिलते रहेंगे by default and notification वाला tab on रखना है subscribe करके मिलते रहेंगे और ग्यान देते रहेंगे आपको आपको और क्या चाहिए let me know hasta la vista keep smiling thank you so much take care bye bye